हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे क्रिस्पी और खस्ता सा समोसा, जो अगर आप बाज़ार से लाते हो फ्रेंड तो बहुत टेस्टी समोसा मिलती है बाज़ार का। तो हम आज घर में ही समोसा आपको बना के दिखाएँगे, बहुत खस्ता सा और बहुत कम समय में बनाएँगे समोसा। तो आप मेरे वीडियो पे बने रहें, वीडियो छोड़ के ना जाएँ और वीडियो शुरू से पूरा अंत तक देखें, वीडियो बीच में ना छोड़ें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जितना हो सके मेरा वीडियो शेयर भी करें। और फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको समोसा खाना बहुत पसंद है तो कमेंट में भी बता सकते हो आप कि आपको समोसा कितना अच्छा लगता है। तो इस तरह से हम बनाएँगे समोसे। तो फ्रेंड, बाज़ार में हम समोसा खाते हैं तो हमारी मन नहीं भरता है, तो इसलिए मैंने घर में ही बनाए और समोसा। और कम समय में आपको बहुत कम समय में एक टेक्निक बताएँगे जो आप फटाफट समोसा बना सकते हो। ना आपको ज़्यादा मेहनत लगेगा, ना आपको समोसा बनाने में ना आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। कम समय में आप फटाफट समोसा बना सकते हो। तो फ्रेंड, बनाने के लिए हमने, हमें क्या करना है, तो वीडियो शुरू से अंत तक देखें, वीडियो छोड़ना नहीं है फ्रेंड। अगर आप वीडियो बीच में चाहे आप आधा पे छोड़ के चल जाते हो तो आप देख नहीं पाओगे कि हमने समोसा कैसे बनाया। और समोसा बनाने के फ्रेंड ये बहुत नया एक टेक्निक है। इस तरह से अगर आप समोसा बनाते हो तो फटाफट आपके समोसे बन के तैयार हो जाएँगे। तो देखिए, मैंने 400 ग्राम मैदा लिया है। मैदा में हम अजवाइन डालेंगे क्रश करके। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ के हथेली पे रख के उसको थोड़ा क्रश कर लें, उससे क्या होता है ना, खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। मैंने 400 ग्राम मैदा और अजवाइन और नमक मैंने डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे घी। घी आपको चार चम्मच डालना है। थोड़ा सा मैंने बेकिंग सोडा लिया है खस्ता होने के लिए, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी चाहिए आपको सोडा। और इसमें हमने चार चम्मच घी डालेंगे। और घी डालने के बाद फिर आटा को अच्छे से एकदम मिक्स करना है। जब तक से मैदा और घी और अजवाइन अच्छे से मिक्स ना हो जाए तो आटा को आपको मिक्स करना है। आटा को इसलिए मिक्स कर रहे हैं कि जब तक से आपके आटे में मुट्ठी नहीं बन जाते हैं तो समझो आपका आटा तैयार है। उसके बाद ही आपको फिर इसमें पानी डाल के आपको आटे को गूंदना है। पानी भी हल्का हल्का डाल के गूंदना है, नहीं तो क्या होता है, ये देखिए मुट्ठी बाँध रहे तो आटा बन जा रहा है। अब हम हल्का हल्का पानी डाल के आटा को गूंदना है। आटा ना ज़्यादा गिल्ला होना चाहिए, ना ज़्यादा कड़ा होना चाहिए, आटा बीच वाला होना चाहिए। आटा सान लिया है और आटे को आपको एक घंटा रेस्ट करने के लिए हम इसको ढक के साइड में रख देंगे कि जब तक से हमारा आटा जो है अच्छे से एकदम खस्ता हो जाएगा। और आटा जो है अच्छे से डो, जब भी आप आटा किसी का भी लगाते हैं आधा एक घंटा उसको ढक के रख दें साइड में, तो आपके जो भी चीज़ बना रहे हो बहुत टेस्टी बनती है और खस्ता बनता है। तो हम इसको साइड में रख देंगे। तो चलिए आलू का मसाला बना लेते हैं फ्रेंड। आलू के मसाला में ना हमने प्याज ऐड किया है, ना हमने लहसुन ऐड किया है। अगर आप व्रत रखते हो, चाहे अगर आपको लहसुन प्याज पसंद नहीं है तो बिना लहसुन प्याज का समोसा बनता है फ्रेंड, बहुत टेस्टी बनता है। और ये समोसा ना ज़्यादा स्पाइसी है, ना ज़्यादा मसाले वाला है, कम तेल मसाला में आप बहुत टेस्टी मसाला तैयार कर सकते हो। तो देखिए मैंने आलू का मसाला तैयार कर लिया है। अब आलू के मसाला में हमने क्या डाला है, अदरक और सिर्फ़ हरी मिर्च, बस ये दो का आपको एक पेस्ट बना लेना है दरदरा। और पेस्ट बना के अब इसमें हमने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाला है, जीरा डाल लेंगे। इसमें हमने डाला है राई, क्योंकि राई बहुत मायने रखता है। और थोड़ा सा हींग डालेंगे आलू के मसाला में। और उसके बाद हमने जो एक पेस्ट बनाया है मिर्चा और अदरक का, प्लीज़ बस फ्रेंड ये दो चीज़ का या आप अगर समोसा बना रहे हो ना कभी भी, ये दो चीज़ का पेस्ट बना के डालना, इतना आपके स्वाद समोसा में स्वाद आएगी ना कि आप बाहर का समोसा खाना भूल जाओगे, इतनी टेस्टी समोसा बनता है। अब इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा हमने इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हमने हल्दी पाउडर और सारे मसाले को अच्छे से भूज लेंगे हम। थोड़ा सा हमने जीरा पाउडर डाला है थोड़ा सा, अब हो सके तो आप गरम मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो मैंने थोड़ा सा हमने इसमें आमचूर पाउडर डाला है कि बिना आमचूर पाउडर का फ्रेंड समोसा आपको खाने में अच्छा नहीं लगेगा। थोड़ा सा इसमें पानी डालें, जब हमारे जो मसाले हैं अच्छे से पक जाए, मसाला कच्चा ना रहे। अब मैंने आलू भी ऐड कर दिया है। आलू और मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक अनुसार आप डालें, अगर आप नमक कम खाते हैं तो नमक कम डालें। तो फ्रेंड ये रहा हमारे आलू के मसाले जो मैंने इस तरह से बनाए। अब नमक हम डाल दिया है ऊपर से, अगर हो सके आपको धनिया पत्ता डालना तो वो भी डाल सकते हो। तो फ्रेंड इस तरह से आलू के मसाला तैयार करो। एक बार आलू का मसाला आप चट करके चख करके देखना कि बहुत मतलब मसाले जो है बहुत ज़्यादा अच्छा बना था और इतनी टेस्टी बना था, लग ही नहीं रहा था कि हमने घर में, अगर आप एक बार इस तरह से समोसा बनाए तो लगेगा ही नहीं आपने घर में बनाया, लगेगा आप बाहर से मंगाए हो और आपके पूरे घर में सब लोग बहुत अच्छे से खाएँगे। इस तरह से आप अपने घर में हेल्दी और टेस्टी समोसा बनाएँ और घर का मतलब अच्छा खाना खाएँ, क्योंकि बाहर का खाना खाओगे फ्रेंड तो बीमार भी पड़ोगे, इसलिए हो सके तो अपने सेहत का ख्याल रखें और घर का खाना खाएँ। तो चलिए समोसा भी बना लेते हैं। तो समोसा के लिए हमने बड़े बड़े लोई इसलिए लिया है कि हम बड़ा सा एक रोटी बेलेंगे। बहुत कम समय में आपको कैसे समोसा बनाना है वो हम आपको बताएँगे, तो हमारे वीडियो मिस ना करें, वीडियो शुरू से पूरा अंत तक देखें। तो इस तरह से फ्रेंड अगर आपके फटाफट समोसा खाना है, जल्दी खाना है, तो बहुत कम समय में आप यह टेक्निक ज़रूर अपनाएं। समोसे दो तरह के बनते हैं फ्रेंड, एक तो एक तो इस तरह से समोसा बनता है जो ठोंगा बना के हम लोग डालते हैं, उसमें थोड़ा क्या है टाइम ज़्यादा लगता है। और ये रोटी वाला जो समोसा है इसको आप बनाओगे तो टाइम कम लगेगा, टाइम की बचत होगी और समोसे भी बहुत ज़्यादा बना सकते हो आप। एक रोटी में आप चार समोसे बना सकते हो। तो फुल सोचो फ्रेंड, उस वाले हम जो ठोंगा वाले समोसा बनाते हैं उसमें दो समोसा बनाएँगे, इसमें हम चार छः समोसे बना सकते हैं। तो ये वाला टेक्निक ज़्यादा अच्छा है, तो इसलिए मैंने पहले एक बड़ा सा रोटी बेल लेंगे। रोटी ज़्यादा बड़ा बेलें क्योंकि हम इसमें चार समोसे बनाएँगे। वीडियो दम मिस ना करें फ्रेंड। अगर आपको नया नया वीडियो देखना है तो हमारे घंटी ज़रूर दबाएँ। मतलब बेलम आइकम ज़रूर दबाओगे तभी आपको हर खाना का वेकेशन आपके मोबाइल पे आ जाएगा। जब भी हम नया कोई खाना डालेंगे तो आपके मोबाइल पे वेकेशन मतलब आ जाएगा कि हमने आज हमने नया कुछ डिश डाला है। इस तरह से देखिए मैंने पिज़्ज़ा कटर से इस तरह से चार मैंने भाग कर लिया है। अब इसको हमने कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे मसाले थोड़ा थोड़ा करके मसाला डाल लें। चारों साइड में हमने कोना में मसाला रखना है और इस तरह से फिर आपको पानी के माध्यम से आपको चारों पट्टी आपको पानी लगा लेना है। उसके बाद हम इसको दिखाएँगे आपको कि हमने समोसा कैसे बनाया। ये बहुत आसान तरीका है फ्रेंड और बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा आप समोसा बना सकते हो। कोई ज़्यादा आपको मेहनत भी नहीं लगेगी और कम समय में ढेर सारा देखिए मैंने साइड साइड में पानी लगा लिया है और इस तरह से आपको दोनों साइड में को पकड़ के इसको चिपका लीजिए, एकदम अच्छे से चिपकाएँ क्योंकि जब आप फ्राई करेंगे तो आपके मसाले बाहर नहीं आना चाहिए। तो इस तरह से देखिए हमने सार तीनों साइड में मैंने अच्छे से चिपका लिया है और चिपकाने के बाद ये देखिए हमारे समोसा एकदम रेडी हो चुका है। लग रहा है ना कि हमने ठोंगा वाला समोसा बनाया। इस तरह से आप समोसा फटाफट रेडी कर सकते हो। तो इस तरह से आप भी समोसा बना सकते हो। तो इसी तरह से हमने एक और समोसा आपको बना के दिखा रही हूँ कि आप भूले नहीं और इस तरह से आप अपने घर में समोसा बना सकते हैं। बहुत खाने में यम्मी लगता है और एक समोसा तो बहुत फेवरेट चीज़ है फ्रेंड, क्योंकि समोसा ही चीज़ है जो सुनते ही मुँह में पानी आता है। तो इस तरह से आप घर में समोसा बना सकते हैं फ्रेंड, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है। और अगर आपको जब भी कोई समोसा खाने का मन करे तो फटाफट इस तरह से, इस तरीके से समोसा बना सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से मैंने एक और समोसा आपको बना के दिखा दिया है। तो फ्रेंड, हमारे हम सब सारे समोसे इसी तरह से हम बना लेंगे। बस आपको साइड साइड में पानी लगा लेना है और आप बस ये ध्यान रखें कि आपके जो मसाले हैं वो दिखना नहीं चाहिए और जब आप तेल में फ्राई करो तो ये मसाले बाहर नहीं आना चाहिए। हमारे, हमने सारे समोसे बना लिए तो चलिए फ्राई करते हैं अब। फ्राई करने के लिए फ्रेंड तेल सबसे बड़ा एक होता है। अगर आपको खस्ता समोसा बनाना है तो तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तेल एकदम थोड़ा सा गर्म, थोड़ा सा ठंडा और आपका जो गैस का आँच है वो बीच वाला होना चाहिए एकदम, मतलब बीच वाला कि मतलब ना ज़्यादा तेज़ ना ज़्यादा कम, उस तरह से आपका गैस का आँच होना चाहिए। तभी जब आप समोसा डालोगे तो आपके समोसा अंदर तक दब क्रिस्पी बनेगी और खस्ता बनेगी। तो ये बहुत ध्यान रखना पड़ता है, तभी जाके समोसा खाने का मज़ा आता है। तो इस तरह से आप समोसा जब फ्राई करें तो समोसा को जो गैस का आँच है वो आपको दम बीच वाला रखना चाहिए और समोसा को दम धीरे धीरे फ्राई होने दीजिए। जब आपके समोसा फ्राई होंगे, बहुत ज़्यादा खस्ता बनेगा समोसा। तो इस तरह से देखिए, हमने समोसा को दम धीरे धीरे फ्राई कर रहे हैं। और समोसा फ्रेंड, जब आप गरम गरम चटनी के साथ खाओगे, वाह वाह, क्या लाजवाब समोसा लगती है खाने में। तो इस तरह से फ्रेंड, आप घर में भी समोसा बनाएँ और खा सकते तो देखिए, हमने हमारे गरम गरम समोसे निकाल रहे हैं और समोसे की खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही है, पूरे घर में फैल गई। और हमने ये इतने सारे समोसे बना लिए। चलिए प्लेटिंग करके दिखाते हैं आपको। तो फ्रेंड, आपको समोसा कितना अच्छा लगता है आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। आपको और क्या पसंद है फ्रेंड, वो भी कमेंट में बता सकते हो। आप लोगों को और कौन कौन सी डिश आपको अच्छा लगता है, नहीं अच्छा लगता है, कमेंट में ज़रूर आप मेरे से शेयर कर सकते हो। तो हम आपको और नया नया, अगर आप लोग को कोई और चीज़ पसंद है फ्रेंड, तो आप हमें कमेंट करके बताओ, तो हम आपको वो भी बना के दिखा सकते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने घर में समोसा गरम गरम बनाएं, इंजॉय करें। देखिए हम समोसा तोड़ के भी आपको दिखा रहे हैं कितना खस्ता बना।